कुछ संडेज पहले मैंने एक मोटिवेशनल स्पीच दिया था, तो आज भी आप ऐसा समझ लीजिए कि आप किसी मोटिव मोटिवेशनल सेमिनार में हिस्सा लेने के लिए आए हैं और इस बातों को ध्यान से सुनिए। पिछली बार मैंने आपको बताया था कि परमेश्वर हमसे कहता है कि हमें सबसे ज़्यादा मन की रक्षा करनी चाहिए। शरीर की रक्षा तो हम करते ही हैं, बाकी सब बातों की रक्षा हम करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मन की रक्षा करने के लिए परमेश्वर कहता है। कारण यह है कि जीवन का मूल स्रोत हमारा मन है। अगर साधारण शब्दों में आपको बताऊँ तो हमारे मन के जो विचार हैं वो सारे विचार मिलके हमारे जीवन को आकार देता है या रूप देता है। कहने का मतलब आज हम जो कुछ भी है हमारे अपने विचारों की वजह से है, और कल हम क्या होंगे और कहाँ होंगे हमारे विचारों पर निर्भर रहेगा। इसलिए हमारे विचारों पर हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। इस पर हमने ध्यान किया था, चर्चा की थी। आज मैं आपको थोड़ा सा और इस बारे में बताना चाहूँगा कि अभी हमने गाया, चाहे मेरे जीवन में कोई भी बाधा पड़े मैं प्रभु को प्यार करता रहूँगा। कहना बहुत आसान है। जब आपके साथ सब कुछ अच्छा चल रहा हो तो ये कहना गाना बहुत आसान है, लेकिन आपके जीवन में जब कुछ भी ठीक नहीं है तब भी आप ये कह सकेंगे। ऐसा कहने के लिए हमें थोड़ा सा मन का ध्यान देना होगा। जब सब कुछ अच्छा चल रहा होता ना, उस समय अगर हम अपने मन के विचारों पर ध्यान करेंगे और मन के अंदर कंप्यूटर में, कंप्यूटर लैंग्वेज में एक बात बोली जाती है, गार्बेज इन और गार्बेज आउट, यानी आप मन में जो कुछ भी इनपुट करेंगे उसके अनुसार आउटपुट होगा। तो मन में आप किस तरह के विचार रखते हैं, जैसे उदाहरण के लिए आज के तारीख में दिल्ली में और बाकी जगहों में भी, बाकी सिटीज़ में, स्टेट्स में कोविड केसेस उसकी संख्या बढ़ती जा रही है। और हमारे ही चर्च में काफ़ी लोगों को, काफ़ी नहीं कुछ लोगों को, आ, कुछ लोग पॉजिटिव निकले हैं और उसमें से वो बाहर निकल रहे हैं अभी। और हमारे जानकारी में और भी कई लोग हैं जो इस समय बीमार हैं कोविड की वजह से। तो ऐसी परिस्थिति में हम कैसे अपने मन को हमें संभालना चाहिए। अगर आप न्यूज़ सुनते रहेंगे, मैं नहीं कह रहा हूं कि न्यूज़ सुनना नहीं चाहिए, या न्यूज़ पढ़ते रहेंगे और आपके दिमाग में न्यूज़ में सुनने वाली बातें आप भरेंगे तो क्या होगा? और फिर आप खुद न्यूज़ सुनेंगे, फिर दूसरे जो सुनते हैं वो भी आपको न्यूज़ सुनाएंगे, तो दिन भर आप एक ही बात को बार बार सुनेंगे और आपके मन में चिंता शुरू हो जाएगी। फिलिपियों की पत्री में, आपके बाइबल में, हमारे बाइबल में एक पुस्तक है फिलिपियों की पत्री, और जो पद मैं बताने जा रहा हूं आप बहुत समय से जानते हैं, अच्छी तरह से जानते हैं। वहां पे चौथा अध्याय का छठवां पद में लिखा है कि किसी भी बात की चिंता ना कर। ये कहना आसान है, कहने वाले के लिए कहना बहुत आसान है कि किसी बात की चिंता ना कर, लेकिन जो चिंता कर रहा है उसी को पता है कि कितना कितनी कितनी परेशानियों से वो निकल रहा है और कितना मुश्किल है उसके लिए। और कहने वाला बहुत आसानी से कहता है, लेकिन अगर कहने वाला परमेश्वर हो तो उसकी बात पर हम विश्वास कर सकते हैं, उसकी बात को हमें मान लेना चाहिए। और खुशी की बात यह है कि परमेश्वर सिर्फ इतना ही नहीं कहता, पवित्र आत्मा सिर्फ इतना ही नहीं कहता कि किसी भी बात की चिंता ना कर, आगे कुछ और भी कहता है, किसी भी बात की चिंता ना करो या मत करो, परंतु, और जब भी आप परंतु शब्द पढ़ते हैं, मैं आपको अक्सर कहता हूं ना कि आप बाइबल जब पढ़ते हैं या बाइबल सुनते हैं या बाइबल का भाषण सुनते हैं यानी टीचिंग सुनते हैं, तो ध्यान से सुनिए, क्योंकि परमेश्वर आपसे बात करेगा। और जब तक परमेश्वर आपसे बात करे नहीं करता, आपका सुनना व्यर्थ है। आपने सिर्फ सुना है, उसका असर नहीं होगा। इसलिए ध्यान से सुनिए, इस आशा के साथ सुनिए कि परमेश्वर मुझसे बात करेगा। चाहे आप टीचिंग सुन रहे हो या बाइबल पढ़ रहे हो, पवित्र आत्मा आपसे बात करेगा। और एक और सीक्रेट आपको बताता हूं आज, जो कि बाइबल में है, और ये सीक्रेट इसलिए है क्योंकि हमने सुना और फिर ध्यान नहीं दिया, इसलिए सीक्रेट है। ये पहले भी मैं बता चुका हूं। जब पवित्र आत्मा यानी परमेश्वर आपसे वचन के द्वारा बात करता है, चाहे आप वचन को पढ़ो या सुनो, तब आपके अंदर विश्वास आएगा। परमेश्वर की बातों पर आपका विश्वास आएगा, परमेश्वर की प्रतिज्ञाओं पर आपका विश्वास आएगा, उसके इससे पहले नहीं आएगा।
यहाँ पे लिखा है, किसी भी बात की चिंता ना करो, परंतु हर एक बात में तुम्हारे निवेदन, प्रार्थना और विनती के द्वारा धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सम्मुख उपस्थित किए जाएं। ये तो कहना बहुत आसान है। जो परेशानियों से निकल रहा है, जो अभी जिनका अभी कोविड पॉजिटिव है और बहुत ज़्यादा तकलीफ में से निकल रहा है, उसको मालूम है कि कितनी तकलीफ है और उससे कहा जाए कि चिंता मत कर और इस बात को लेकर निवेदन और प्रार्थना और विनती धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सामने उपस्थित कर। वो बोलेगा कि आपके लिए कहना बहुत आसान है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ, अगर आप इस बात को ध्यान से देखेंगे, ध्यान से सुनेंगे, परमेश्वर आपसे बात करेगा, परमेश्वर की आवाज़ आपके हृदय में पहुंच जाएगी और आप ऐसा कर सकेंगे, क्योंकि परमेश्वर परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह ने जब क्रूस पर अपना जीवन दिया, तो ये बात सबको मालूम है कि यीशु मसीह के क्रूस पर अपना लहू बहाने से हमें पाप से मुक्ति मिली। ये बात हम सबको मालूम है। हमें पाप के वश में से भी परमेश्वर ने छुड़ाया, ये भी सबको मालूम है। हमारे पास अनंत जीवन है, ये भी सबको मालूम है। हम मृत्यु के बाद कभी भी नरक में नहीं जाएंगे, स्वर्ग में जाएंगे, ये भी सबको मालूम है। लेकिन एक और बात है, पवित्र शास्त्र कहता है, इब्रानियों की पत्री में है, दूसरा अध्याय में है, पंद्रहवें पद में है, लिखा है कि जो लोग मृत्यु के डर से गुलामी कर रहे थे, दासत्व में थे। आप सोचिए, मृत्यु से लोग डरते हैं, है ना? मृत्यु ही एक चीज है जिससे सबसे ज्यादा इंसान डरता है। उस डर से इंसान को यीशु मसीह ने आजाद कर दिया। पढ़ के देखिए, जो लोग मृत्यु के डर के कारण या डर के मारे गुलामी कर रहे थे, किसकी? परमेश्वर की नहीं, किसी और की, शैतान की गुलामी में थे, उस डर के कारण कि हम मर जाएंगे। लेकिन मैं आपको बताता हूं, जो लोग पीड़ित हैं और सिर्फ बीमारी की वजह से नहीं, किसी भी तरह की समस्या आपके जीवन में है, तो मैं आपको, मैं लोगों को कई बार कहता हूं, लोग हंस देते हैं। मैं कहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, हम मर जाएंगे, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं होगा ना। तो आपके लिए आश्वासन ये है कि, ये है कि आपके मरने के बाद आप परमेश्वर के पास ही जाएंगे। इस डर से हमें आजाद करने के लिए भी यीशु मसीह ने क्रूस पर अपना जीवन दिया था। हमें डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि और ये हकीकत है कि सबको मालूम है कि एक दिन हम मरेंगे, लेकिन फिर भी मृत्यु से डरते हैं हम, बेवकूफ़ी नहीं है। और मैं आपको और भी बातें बताता हूं। आज हमारा मोटिवेशनल सेशन है। पवित्र शास्त्र में लिखा है कि हमारी आयु जो है, यानी कितने दिन हम जिंदा रहेंगे, ये परमेश्वर ने जीवन के पुस्तक में लिख के रखा है। और उससे पहले, उस दिन से पहले, उस घड़ी से पहले आप मरेंगे नहीं। और क्या चाहिए आपको?
चाहे कोविड आए या कुछ और आए। भजन संहिता छियालीस में हम चलते हैं। भजन संहिता वहाँ से हम अध्ययन करते हैं आज, क्योंकि ये भजन संहिता बहुत इंटरेस्टिंग किताब है। ये बहुत ज़्यादा मोटिवेशनल बातें हमसे करता है। परमेश्वर हमें मोटिवेट करता है। आज हम परमेश्वर की बातों पर विश्वास करने के लिए यहाँ पर आए हैं। और विश्वास कैसे आएगा? जब पवित्र आत्मा परमेश्वर हम में से किसी या, यानी हम में से मुझसे बात करेगा तो मुझे विश्वास आएगा। आपसे विश्व यानी आप में से हर एक से, जितने लोग ऑनलाइन में हैं आप में से हर एक से, और जो लोग यहाँ पर हैं, आपसे जब परमेश्वर बात करेगा तो विश्वास आएगा और परमेश्वर की बातों को फिर आप विश्वास कर सकेंगे, ग्रहण कर सकेंगे और उसके अनुसार चल सकेंगे, उसके अनुसार अपने विचारों को आप बदल सकेंगे। हमारे, हमने शुरुआत में क्या बोला? हमें मन की रक्षा करना है, हमारे मन में क्या विचार चल रहे हैं इस पर हमें ध्यान देना है। उसके लिए हम, हमें अपने मन में सही विचार डालना है। अगर सही विचार हम डालते रहेंगे तो वही बातें हम सोचते रहेंगे और उसके अनुसार हमारा विश्वास बदलता जाएगा, उसके अनुसार हम बदलते जाएँगे। भजन संहिता छियालीस, इसमें लिखा है परमेश्वर हमारा शरण स्थान और बल है। सबसे पहले आप लोग जो पढ़ रहे हैं और सुन रहे हैं, बाइबल में आपको करेक्शन लगाने की जरूरत नहीं, क्योंकि बाइबल बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसको पर्सनलाइज करने के लिए इस तरह इस, इसको इस तरह से पढ़िए, परमेश्वर मेरा शरण स्थान और बल है। God is my refuge and my strength. क्या है? क्या पढ़ा हमने? परमेश्वर यीशु मसीह मेरा शरण स्थान और बल है और संकट में अति सहज से मिलने वाला सहायक है। तो परमेश्वर यीशु मसीह क्या है, कौन है? मेरा वो शरण स्थान है और वो मेरा बल है। और संकट के समय में, अगर आपके जीवन में अभी संकट है तो इस समय की बात हो रही है। अगर इस समय संकट नहीं है तो जब भी आप संकट में से गुजर के निकलेंगे तो वो आपको बहुत मुश्किल से मिलने वाला सहायक नहीं है, परंतु क्या है, बहुत ही आसानी से मिलने वाला सहायक है। हमें इस परमेश्वर को ढूँढने की जरूरत नहीं है। अगर आपने यीशु मसीह पर विश्वास किया है और नए सिरे से जन्म पाया है तो आपको परमेश्वर को ढूँढने की जरूरत नहीं है, वो आसानी से मिल जाता है।
क्या परमेश्वर ने यह नहीं कहा था कि मैं तुम्हें पवित्र आत्मा दूँगा जो सर्वदा तुम्हारे साथ रहेगा? कैसे रहेगा? कब तक रहेगा? सर्वदा रहेगा। अगर वो सर्वदा आपके साथ है, उस पवित्र आत्मा का आपके अंदर होने के कारण परमेश्वर हमेशा आपके पास है। आपको ढूँढने की जरूरत नहीं कि परमेश्वर कहाँ मिलेगा, कौन से चर्च में मिलता है। आपको ढूँढने की जरूरत नहीं है, वो आपके पास है और आसानी से वो आपकी सहायता के लिए मौजूद, मौजूद है। और बदन लिखने वाला कहता है, इसलिए या इस कारण, देयरफॉर, इस कारण हम, मुझे कोई भय नहीं है। बाकी सब लोगों को भूल जाइए, अपनी बात करते हैं, मेरी अपनी बात, आपकी अपनी बात। इस कारण क्योंकि वो मेरा शरण स्थान है। तो आपको, आपके अपने मन में विचार आप बदलना शुरू किया, आपने बदलना शुरू किया कि मेरा यीशु, मेरा परमेश्वर मेरा शरण स्थान है और वो मेरा बल है। और संकट के समय में जब भी मैं मुसीबत में पड़ूँगा, चाहे मैं शारीरिक रीति से बीमार हो जाऊँगा या मेरे जीवन में कोई फाइनेंशियल स्ट्रगल आए, मेरी नौकरी में कुछ प्रॉब्लम आए, मेरे बिजनेस में कुछ प्रॉब्लम आए, उस समय वो बहुत आसानी से मुझे मिल जाता है। इसलिए मैं डरूँगा नहीं। मेरा ना डरने का और कोई कारण नहीं है। मैं, आ, अपने और किसी बात के कारण या अपने पढ़ाई या अपने क्वालिफिकेशन, मेरे प्रोफेशनल डिग्रीज या मेरे घर में मेरे पिता के पास जो शारीरिक पिता माता के पास जो धन है उसकी वजह से नहीं, इन सब बातों से नहीं, मैं किस बात से नहीं डरूँगा किसी भी चीज़ से, क्योंकि मेरे पास एक शरण स्थान है, मेरे पास एक बल है और संकट में बहुत आसानी से वो मेरी सहायता करने के लिए आता है, इसलिए मैं डरूँगा नहीं। और क्या लिखा है इसमें? तो बहुत कुछ लिखा है, वहाँ तक, वहाँ तक सोचना बहुत कठिन है हमारे लिए। लिखा है कि मैं डरूँगा नहीं चाहे पृथ्वी उलट जाए। अभी तो पृ-, पृथ्वी सीधी है और अपनी सीधी दिशा में घूम रही है, अभी तक पृथ्वी उल्टी नहीं है, इसलिए हमें इस वहाँ तक सोचने की जरूरत नहीं है। लेकिन लिखने वाला अपना उस बायस से इतना आजाद है, इतना फ्री हो गया है, वो कहता है कि पृथ्वी उलट भी जाए। और पृथ्वी के लिए पवित्र शास्त्र में लिखा है कि वो अपनी दिशा में हमेशा घूमती रहेगी जब तक परमेश्वर उसको नहीं हटाएगा, इसलिए उलटने की बात कभी होगी नहीं। लेकिन देखिए परमेश्वर कितना आश्वासन देता है, पृथ्वी चाहे उलट भी जाए मुझे डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि संकट में अति सह-, सहज से यानी बहुत ही आसानी से परमेश्वर मेरी सहायता के लिए मेरे सामने है।
और इसमें और भी बातें लिखी है, आप पढ़ सकते हैं। और पहाड़ समुद्र के बीच में डाल दिए जाए। अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है और मुझे लगता भी नहीं कि हमारे जीवित रहते ऐसा होगा, लेकिन ऐसा कभी हो भी जाए हमें डरने की जरूरत नहीं। कारण क्या है? क्योंकि मेरा परमेश्वर मेरा बल और मेरा शरण स्थान और बहुत ही इजीली मिलने वाला हेल्प है, वो सहायता करने के लिए आता है। ये विचार अगर हम मन में डालते हैं और इस पर हम विचार करते हैं, तब हमारे लिए चिंता ना करना बहुत ही मुमकिन है, क्योंकि चिंता करने से डर आता है, मैंने आपको बताया। और डर है क्या चीज? डर विश्वास है। लोग कहते हैं कि मुझे बहुत विश्वास है, और मैं कहता हूं बिल्कुल मैं मानता हूं कि आप में बहुत विश्वास है। सवाल ये नहीं कि आप विश्वास करते हैं कि नहीं, सवाल ये कि आपके मन में किस तरह का विश्वास है, डर या फिर छुटकारे का, कौन सा विश्वास है? क्योंकि डर विश्वास है, और जिस चीज की, जिस चीज से आप डरते हो वो चीज जरूर आपके जीवन में होगी। आयुब की पुस्तक में तीसरा अध्याय में पच्चीसवें पद में आयुब कहता है कि जिस, जिस डरावनी चीज से मैं डरता था वो मेरे जीवन में हो रहा है। इसलिए डर विश्वास है, गलत विश्वास है। परमेश्वर की बातों पर जब हम विश्वास करते हैं वो डर नहीं है, वो विश्वास है, सही विश्वास है। इसलिए हमारे जीवन में सही काम होगा। इसलिए नीति वचन में लिखा है, नीति वचन का तेईसवां अध्याय में लिखा है कि जैसे हम सोचते हैं वैसे हम बन जाते हैं। वही बात मैंने पहले आपको बताया था चौथा अध्याय में से, जैसे हम मन में सोचते हैं वैसे हम हैं। इसलिए हमें कहां पर मेहनत करने की जरूरत है? मन में। मन में क्या होता है? विचार होते हैं। विचारों पर हमें ध्यान देने की जरूरत है। अगर हम दुनिया की बातों को अपने दिमाग में घुमाते रहेंगे तो हम डरते फिरेंगे, और फिर जिस चीज से हम डर रहे हैं वो चीज हमारे जीवन में होगी। अगर हम परमेश्वर की बातों को मन में डालेंगे, उस पर हम विचार करेंगे तो अच्छा रिजल्ट आएगा, क्योंकि हम अच्छा विश्वास कर रहे हैं, क्योंकि हम सही विश्वास कर रहे हैं। हमें मृत्यु का डर नहीं होगा, क्योंकि हमें मालूम है कि एक दिन हमें मरना जरूर है, और जब हमारी मृत्यु होगी हम परमेश्वर के पास जाएंगे, फिर हमें डर नहीं होगा, क्योंकि इस डर से छुड़ाने के लिए भी यीशु ने क्रूस पर अपना जीवन दिया है। आज मैं यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले लोगों से, लोगों को फिर से बता रहा हूं, ये सीक्रेट, ये गुप्त रहा है, तो फिर से बता रहा हूं कि हमें मृत्यु से डरने की जरूरत नहीं। इसलिए अगर हम बीमार की अवस्था, बीमारी की अवस्था में हैं तो बिल्कुल भी, और इस समय ध्यान रखिए, आपसे लोग बात करेंगे फोन में या मैसेजेस के द्वारा आपसे बात करेंगे, और सभी लोग आपको विश्वास दिना-, दिलाने वाली बातें नहीं कहेंगे। बहुत से लोग आपको डराएंगे।
आपको डराएँगे, आपसे बोलेंगे रिस्क मत लेना। इससे ज्यादा क्या रिस्क है? कोविड हो गया, इससे क्या, क्या, क्या ज्यादा रिस्क है आपके जीवन में? लेकिन आपको डराएँगे, आपको, आपको वो डेटा देंगे, दिल्ली शहर में कितने लोग आज मर गए हैं आपको बताएँगे, बाकी शहरों में कितने लोग मर गए हैं आपको बताएँगे, कितने लोग कल रात को एडमिट हुए हैं आपको बताएँगे। और बता बता के आप चिंता करना शुरू करेंगे। सबसे ज्यादा क्या चिंता करते हैं? कहीं कुछ हो ना जाए। और ऐसा चिंता करके आप डरेंगे उस चीज से, कहीं मैं मर ना जाऊँ, तो फिर आप कहाँ को जा रहे हैं? हम मृत्यु की ओर जा रहे हैं। वापस खींच रहा हूं मैं आपको, मैं आपको बता रहा हूं परमेश्वर के वचन पे, वचन की बातों पर सोचिए। भजन संहिता 103 में परमेश्वर क्या कहता है कि वे सारे रोगों को या सारे रोगों से आपको चंगा करता है। सारे रोग में सारे रोग है। भविष्य में जो नया रोग निकल आएगा वो भी उसमें है, क्योंकि परमेश्वर बुद्धिमान है। परमेश्वर ने सारे रोगों की लिस्ट नहीं दी, परमेश्वर ने सिम-, सिंपली बोला कि सारे रोगों से, कितने रोगों से? सारे रोगों से। मैं थोड़ा खींचता हूं पढ़ते समय, यानी सारे लो-, सा-, जितने भी रोग, रोगों के या बीमारियों के बारे में मैं सोच सकता हूं वो सारे उस लिस्ट में घुस जाए। इसलिए मैं कहता हूं परमेश्वर सारे पापों को क्षमा करता है। जितने भी पाप आपके जीवन में हैं उनमें, उनमें से कोई भी ऐसा पाप नहीं है जिसको देख के परमेश्वर कहता है कि ये मैं क्षमा नहीं कर सकता। और जितने भी रोग हमारे जीवन में आ सकता है उनमें से किसी को भी देख के परमेश्वर नहीं कहता। आ, इसके लिए तो मेरे पास अभी मेरे प्रोग्राम में नहीं है नया प्रोग्राम, नहीं नहीं ऐसा नहीं, परमेश्वर नहीं कहता कि मुझे नया सॉफ्टवेयर लिखना होगा ना, थोड़ा सा समय लगेगा, नहीं, सारे रोगों को वो चंगा करता है। आपके बाइबल में ऐसा ही लिखा ना, सारे रोगों को वो चंगा करता है। और सारे, इस समय क्या होगा, आपके मन में ये भी आएगा, मैंने, मैंने, मैंने अपने जीवन में बहुत सारे गुनाह किया है प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने के बाद की बात, और मैंने अभी तक परमेश्वर शायद इसलिए शायद मुझे जल्दी ठीक नहीं करेगा। नहीं, परमेश्वर ने ऐसा नहीं कहा। परमेश्वर ने कहा कि मैं सारे पापों को क्षमा करता हूं और सारे रोगों को ठीक भी करता हूं। इन बातों के विषय में सोचिए, तब पवित्र आत्मा आपसे बात करेगा, आपका विश्वास बढ़ेगा, आप विश्वास कर सकेंगे। और जो आप विश्वास करेंगे आपके साथ होगा, जो आप डरेंगे आपके साथ होगा। इसलिए हम डर की बात बिल्कुल नहीं करते, हम चिंता बिल्कुल नहीं करेंगे।
और फिलिपियों की पत्री में जहाँ पर हमने अध्ययन शुरू किया था वहाँ पे लिखा है, जब हम ऐसा करेंगे ना, जब हम चिंता ना करते हुए अपनी सारी बातें, जो भी मन में विचार आ रहा है, सब कुछ परमेश्वर के चरणों में रखेंगे। परमेश्वर, मेरे अंदर ये डर भी है, मेरे अंदर ये विचार भी आ रहा है, और मुझे लगता है कि मैंने पाप किया है, पाप किया तो परमेश्वर को बोल दीजिए और परमेश्वर क्षमा करेगा। और परमेश्वर, मैं चाहता हूँ कि मैं जल्दी से जल्द इस बीमारी से बाहर निकलूं, और परमेश्वर आपको निकाल देगा। वहाँ पर एक वायदा है परमेश्वर की ओर से कि अगर हम ऐसा करेंगे तो फिलिपियों की पत्रिका चार के चार, चौथा अध्याय का सातवां पद में क्या लिखा है? तब परमेश्वर की शांति, किसकी शांति? मनुष्य की ओर से नहीं, इस दुनिया की ओर से नहीं, इस दुनिया की चीजों से मिलने वाली शांति नहीं, परंतु परमेश्वर की शांति जो समझ के परे है। मजेदारी की बात है कि जो शांति परमेश्वर देता ना, वो उसको ना तो हम खुद समझ पाते हैं और बाकी लोग तो वैसे भी नहीं समझ पाएँगे कि हम शांत क्यों हैं, हमारे मन में शांति क्यों है, हम क्यों नहीं डर रहे हैं। लोग नहीं समझ पाते, हम खुद भी नहीं समझ पाते कि हम इतनी आसानी से, इतने आराम से कैसे बैठे हैं जब पूरे शहर में हलचल मचा हुआ है। क्यों? क्योंकि परमेश्वर की शांति हमारे मन में है। अगर परमेश्वर की शांति हम पाना चाहते हैं तो लिखा है कि हम चिंता ना करके, चिंता ना करने के लिए हमें क्या करना होगा? हम मन, मन को न्यूट्रल में तो डाल नहीं सकते, मन कभी खाली नहीं बैठता, मन हमेशा विचार करता है। इसलिए हमें क्या करना होगा? परमेश्वर की बातों पर विचार करना होगा। परमेश्वर जो कहता है उस पर विचार कीजिए तो पवित्र आत्मा आपसे बात करेगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ बाइबल पढ़ते समय पवित्र आत्मा बात करता है, पवित्र या बाइबल की बातें सुनते समय। आप बाइबल की बातों को सोचिए मन में, तब पवित्र आत्मा आपसे बात करेगा, आपके अंदर एकदम विश्वास आएगा, डर हट जाएगा, चिंता हट जाएगी और आप परमेश्वर की शांति जो सिर्फ परमेश्वर ही दे सकता है, यीशु मसीह की शांति और कोई इंसान आपको दे नहीं सकता, यीशु मसीह स्वयं देता है। वो शांति जो जिसको हम नहीं समझ पाते, जिसको दुनिया नहीं समझ पाती, वो क्या करेगी? देखिए, मेरी बाइबल अभी खुली नहीं है, मैं एक बार खोलता हूँ। उसमें जहाँ तक मुझे याद है, आखिरी बार जब मैंने पढ़ा था वहाँ पे लिखा था कि वो कुछ करेगी, वो शांति आपके लिए कुछ करेगी। एक बार हम उसको देखते हैं और फिर हम, अ, यहाँ पर रुक, यहाँ पर समाप्त करेंगे। तब परमेश्वर की शांति जो सारी समझ से परे है, तुम्हारे हृदय और तुम्हारे विचारों को मसीह यीशु में सुरक्षित रखेगी। और क्या चाहिए? मैं आपसे पूछता हूं, मैं अपने आप से पूछता हूं कि मुझे और क्या चाहिए? अगर मैं सुरक्षित रहूंगा तो मुझे और क्या चाहिए? और परमेश्वर कहता है कि वो शांति मुझे सुरक्षित रखेगी। कौन सी शांति? जो यीशु मसीह देता है। और वो शांति मुझे कैसे मिल सकती है? वो पीस मुझे कैसे मिल सकता है? जब मैं अपनी सारी चिंताओं को हटाकर परमेश्वर की बातों पर मनन करूंगा और अपनी सारी बातें, अगर मुझ में अभी चिंता है किसी भी बात को लेके, अगर मैं किसी भी बात को लेके परेशान हूं, तो वो सारी बातें, मेरे मन में जो भी दुख है, वो सब कुछ मैं उसके पास पेश करूं, जमा करूं, उसके कदमों में डालूं। परमेश्वर ये चिंता है, मैं तुझे दे रहा हूं। आपको याद है ना, एक बार मैंने चिंता के विषय में बताया था ना कि क्या करना है, कागज में लिख के, आप कागज में लिख के परमेश्वर को पेश कर लीजिए। परमेश्वर मेरे, मुझे, मेरे मन में इस बात को लेके दुख है, परमेश्वर कागज में लिख के परमेश्वर के सामने रख दीजिए, फाड़ दीजिए, फेंक दीजिए। उसके बाद देखिए आपके मन में शांति आएगी, वो आपको सुरक्षित रखेगी। कुछ समय के बाद, हो सकता है कुछ दिनों के बाद फिर से नई बातें आए, न-, नया डर आए, तब भी आप यही करेंगे, आप उस डर से बाहर निकलेंगे और आप देखेंगे इसका सीधा असर जो है आपके शरीर में होगा। आज मेडिकल साइंस इस बात को भी मानता है कि हमारे विचारों से, नहीं नहीं सॉरी, मेडिकल साइंस नहीं मानता, अभी कुछ सालों पहले नए स्टडी में ये बात आई है, अभी मेडिकल साइंस ने अप्रूव नहीं किया, लेकिन मैं कहता हूं परमेश्वर ने जो बातें लिखी है उसको चाहे इंसान अप्रूव करे ना करे कोई फर्क नहीं पड़ता। नया स्टडी में बताया जाता है कि हमारे विचार से, ध्यान से सुनिए, our thoughts can impact our genes. हमारे विचार जो है हमारे जीन्स पर असर करते हैं। जीन्स, uh, स्पेलिंग क्या है? G E N E, right? Yes, genes. उन जीन्स की बात कर रहा हूं। आपने साइंस में पढ़ा होगा ना, क्रोमोसोम्स और जीन्स। नए स्टडी में यह बताया जाता है कि हमारे विचार हमारे जीन्स पर असर करता है, और कुछ सालों के बाद डॉक्टर्स भी बताएंगे जीन्स पर असर करता है। लेकिन बहुत सालों पहले परमेश्वर ने इतना डिटेल में नहीं बताया, परमेश्वर ने सिर्फ यह कहा कि मन की रक्षा कर। और बार-बार पवित्र शास्त्र में हमें यह सीखने को मिलता है कि मन के अंदर क्या जा रहा है इस पर ध्यान करो, क्योंकि जीवन आपका मन के विचारों पर आधारित है। परमेश्वर ने जीन के बारे में नहीं बताया, बताने की जरूरत नहीं। परमेश्वर बहुत सारी बातें डिटेल में नहीं समझाता, इतना समझाता है कि सबसे ज्यादा मन की रक्षा कर और किसी बात की चिंता ना कर, परंतु क्या करना है ये भी बताता है। उतना कीजिए, आप सुरक्षित रहेंगे, और बचे रहेंगे, चाहे कुछ भी होता रहे, पृथ्वी उलट भी जाए, आप सीधा रहेंगे, क्योंकि आप परमेश्वर के साथ साथ चल रहे हैं, परमेश्वर की बातों को मानकर चल रहे हैं। इसलिए मैं आप, आपसे कहता हूं कि न्यूज़ सुनने से ज़्यादा, मैं नहीं कह रहा हूं कि बिल्कुल न्यूज़ मत पढ़ो सुनो, मैं कहता हूं कि इस गुड न्यूज़ को सुनिए, इसको ज़्यादा पढ़िए और इस पर विचार कीजिए, आप सुरक्षित रहेंगे और दूसरों की सहायता भी कर सकेंगे। आमीन। तो इस यहाँ पर हम आज रुक जाते हैं, फिर एक दिन हम मोटिवेशनल, अ, बातें करेंगे। परमेश्वर के आशीष आप सभी लोगों के साथ रहे।